एक महीने की वैत्ता वाले तीन प्लान रिचार्ज से पहले जरूर चेक करें, फाइदे में रहेंगे मोबाइल रिचार्ज करना अब बहुत महेंगा हो गया है ऐसा लग रहा है कि 2016 से पहले का दौर फिर से वापस आ गया है जिन लोगों के पास दो सिम कार्ड हैं, उनकी तो अलग ही समस्या है कुछ दिन पहले ही जियो, एजल और वोडा फोन आइडिया ने अपने सभी प्लान महेंगे किये हैं कमपनियों के इस कदम के बाद इनके प्लान करीब 600 रुपे तक महेंगे हुए हैं जिसके बाद मोबाईल यूजर्स की परेशानी बढ़ गई है आम तोर पर इन कमपनियों के पास अधिकतर प्लान 28 दिनों वाले ही हैं लेकिन कुछ प्लान एक महीने की वैदता वाले भी हैं, जिनके बारे में अधिकतर लोगों को जानकारी नहीं है इस रिपोर्ट में हम आपको जियो, एर्टेल और वियाई के मासिक प्लान के बारे में बताएंगे जियो का एक महीने वाला प्लान जियो के पास एक 319 रुपे का प्लान है जिसमें एक महीने की वैदता मिलती है यानि आपके एक तारीक को रिचार्ज कराया है तो अगले महीने एक तारीक को ही रिचार्ज कराना होगा इसमें आपको 31 दिन की वैलिडिटी मिलती है इस प्लान के साथ रोज 1.5 GB डाटा मिलता है इसके अलावा रोज 100 SMS और सभी नेटवर्क पर अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है Airtail का एक महीने वाला प्लान Airtail के पास एक 389 रुपे का प्लान है जिसमें रोज 2 GB डाटा मिलता है इस प्लान के साथ अनलिमिटेड 5G और सभी नेटवर्क पर अनलिमिटेड कॉलिंग मिलती है इस प्लान के साथ 31 दिनों की वैलिडिटी मिलती है Vodafone Idea का एक महीने वाला प्लान 6 का मासिक प्लान 218 रुपए है इसमें अनलिमिटेड कॉलिंग के अलावा कुल 3GB डाटा और 300 SMS मिलते है विडियो देखने के लिए धनियवाद